नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक और मैं हूँ निशान चत्रवेदी स्वागत है आपका अमरी इस खास पेशक्रश्म है आजादी के महनायक नेता जी की मौत का सच्च क्या वाकई हादसे में होई थी नेता जी की मौत 79 साल से ये सवाल मुकमल जवाब का इंतिजार कर रहा है सरकार का दावा है कि 18 आगस 1945 को ताइवान में हुए विमान हादसे में गई थी नेता जी की जान लेकिन नेता जी से जुड़े लोग इसे इत्तिफाक नहीं रखते एक किताब में जो खुलासे हुए है उसे जानकर आप भी हैरान रहे जाएंगे आजादी का वो अमर सिपाह है जिसके लिए जनून था आजाद जिसका सपना था आजाद भारत जिसने बनाई आजाद हिंद खौच जिसने बुलंद की आजादी की आवास जिसने किया खौन के बदले आजादी का वादा आजादी मिले लेकिन कहा गए नेता जी किसने छुपाया नेता जी की मौत का राज देश आजाद है लेकिन क्यों कैद है नेता जी की मौत का सच आखिर क्या है नेता जी की मौत का रहस 18 अगस्त 1945 नेता जी सुभाष चंदर बोस पेन से मांचूरिया के सफर पर निकले थे और फिर हमेशा के लिए रहस्य की धुंद में लापता हो गए 23 अगस्त को जापान की एक न्यूस एजनसी ने दुनिया को नेता जी की मौत की मनहूस खबर दी उस खबर के मताबिक ताइवान की धर्ती पर एक विमान हाथसे में उनकी मौत हो गए एक बार फिर नेता जी सुभाष चंदर बोस की मौत सवालों के खेरे में है पत्रकार और लेखक अनुज धर ने अपने किताब इंडियाज बिगस्ट कवर अप में लिखा है कि नेता जी की मौत विमान हाथसे में नहीं हुई थी वो लिखते है सरकार कहती है कि नेता जी की मौत विमान हाथसे में हुई थी जब वो सोवेत रूस जाने की कोशिश कर रहे थे जबकि उनके जापानी साथियों ने इस खबर को जूटा बदाया उनके मताबिक नेता जी सोवेत रूस पहुंचने में काम्याब हो गए थे कई साल वहां रहे और उसके बाद वो भारत पहुंचे और यहां कई सालों तक गुम्नाम जिन्दगी बिताई जो फैजावाद में जो गुम्नामी बाबा जिसकी 85 में डर्थ हुई थी अनुजधर की किताब हिंदोस्तान की पिछली कई सरकारों को सवालों के घेरे में खाड़ा करती इस मुद्ध पर इंडिलिजन्स ब्यूरो का कहना था कि सरकार के नजरिये के मताबिक नेता जी की मौत ताईवान में प्लेन क्रेश में हो चुकी है ज़की पश्चिम बंगाल में लोग इस बात को नहीं मानते अगर हम अस्थियां लेकर आते तो ये लगेगा कि हम पश्चिम बंगाल के लोगों पर अपनी राये थोप रहे हैं अपने इस बात की तस्दीक करने के लिए अनुजधर ने अपनी किताब में ग्रे मंतराले की फाइल नंबर एक बटा एक दो शून एक चार बटा दो साथ बटा नो टीन आईस डी डॉट एक एक को कोट किया है इंटेलिजन्स ब्यूरो की रिपोर्ड के उलट विदेश मंतराले का मानना था कि नेता जी की अस्थियां भारत में लाई जाए और वो इस बात के लिए भी तयार थे कि लोगों में इस मुद्दे पर एक मत बनाया जाए जिससे कि नेता जी की मौत से जुड़े विवात को को हमेशा के लिए खत्म किया जा सकी नेता जी की मौत रहस्य या हादसा बहस अभी जारी है लेकिन मुश्किल है इस बहस का किसी भी अंजाम तक पहुँचना क्योंकि कई राज अब तक नहीं खुले और हर दस्तावेज अलग कहानी कह रहा है कैमरमन विनोत के साथ हम के लिए दवाब डाले का है मुँ मांगी रखम की पेशकश की गई ब्लाइंग चेक आफर क्या क्या लेकिन नेता जी की पत्नी ने उस चेक के टुकडे टुकडे कर दिये आप भी सुचने होंगे कि आखिर लिखा क्या था उन दस्तावेजों में सरकार का दावा विमान हाथसे में गई नेता जी की जान किताब का दावा विमान हाथसे में नहीं गई नेता जी की जान किताब का सवाब कहां है नेता जी का डिथ सर्टिफिकेट नेता जी सुभाष चंद्र बोस की मौत दुनिया की सबसे बड़ी मिस्टरी बन गई है सरकार ने इस पर चांच के लिए कई कमेटियां बनाए आयोग बनाए लेकिन सच क्या है या भी तक पूरी तरह सामने नहीं आया नेता जी की मौत पर सरकारी नजरिये से तिफाक रखने वालों की तादात बेहत कम है यही वज़ा है कि सरकार उनकी मौत के बाद एक के बाद एक जांच कमेटियां बनाती चली गई हिंदुस्तान आजाद होने के 9 साल बाद 1956 में भारत सरकार ने नेता जी की मौत की जांच के लिए शाहनवास कमेटी का गठन किया 1970 में खोसला कमिशन को भी जांच का काम दिया गया लेकिन ये दोनों जांच सवालों के खेरे में फंस गई क्योंकि दोनों आयोक के अधिकारियों ने ताइवान सरकार से कोई बात ही नहीं की नेता जी की मौत महज एक रहस बनकर रह दे 1999 में मुखर जी कमिशन एक बार फिर जांच शुरू की तो तहल का मज़के 2005 में ताइवान सरकार ने कहा कि 1945 में उनकी धर्थी पर कोई प्लेन क्रैश हुआ ही नहीं मुखर जी आयोक ने ये बात अपनी रिपोर्ट में साफ साफ कह दी लेकिन भारत सरकार ने उनकी रिपोर्ट खारिच कर दी आखिर क्यों छुपाया गया नेता जी की मौत का सच नेता जी की मौत का सच सामने ना आने से किसको हो सकता था फाइदा आखिर क्यों हिंदोस्तान के करोड़ों लोगों को नहीं मालू नेता जी की मौत का रहस आखिर कौन सा राज छुपा है नेता जी की मौत के राज भी इंडियास बिगस्ट कवर अप के लेखक अनुजधर का कहना है कि नेता जी की मौत से जुड़ी पहली तब ही सुलच सकती है जब सरकार इंटलिजन्स एजन्सियों के पास मौजूद दस्तावेजों को खंगा ले कई साक्षू के आधार पर उनका मानना है कि नेता जी ने जिन्दगी के आखरी दिन फैज़ाबाद में गुमनामी बाबा के नाम से गुजारे और वही पर उनकी मौत भी हो गई कि गुमनामी बाबा के पास से मिली चीजों की सूची बना कर उन्हें दिखाया जाए ललिता का कहना था कि 23 बक्सों में बंद 2673 चीजें उन्होंने देखी थी उनमें कई चिठियां ऐसी थी जो उनके चाचा सुभाश चंद्र बोस की हैंडराइटिंग में थी साथ में फैमिली फोटोग्राफ भी थे बाद में ये बक्से जिला कोशगार में भेज दिये गए थे नेता जी सुभाश चंद्र बोस की मौत की पहली जितनी बार भी सुलजाने की कोशिश की गई उतनी ही वो उलच दी जा रही है एक के लिए जो सच है दूसरे के लिए वो सच से परे है अनुजधर भी अपनी खोजबीन के जरी जिस नतीजे पर पहुँचे है जरूरी नहीं कि सब उनसे इतिफाक रखे लेकिन उन्होंने शांत पड़े दालाब में धल्चल तो जरूर मचा दी है नेता जी की मौत की गुथी सुलजाने के लिए मुखर जी कमिटी का गठन क्या क्या मुखर जी कमिटी के रिपोर्ट में साफ कहा गया है कि विमान हादसे में नहीं हुई थी निताजी की मौत इसे पहले शाहनवाज और खोसला कमिटी ने दूसरी थियोरी पर महर लगाई थी सरकार इसी को सच मान का चल रही है अब सवाल ये है कि इन कमिटीों के रिपोर्ट में फर्क क्यों है तुम मुझे खुन दो मैं तुमें आजादी दूगा नेताजी सुभाश चंदर वोस ने अंग्रेजों के खिलाफ में नरा भुलंद कर देश भर में इंकलाब दोला दिया लेकिन जब देश के आजाद होने की बारी आई तो वो लापता होकर एक रहसे बन गए एक ऐसा रहसे जिससे समझने की अब तक जितनी भी कोश्चे की गई है ये उतना ही गहराता गया आजादी के बाद जवाहलाल नहरू की सरकार ने एक तरफ माना की 18 अगस्त 1945 को नेता जी की एक विमान दुरखटना में मौत हो गई तो दूसरी तरफ मेता जी की मौत का सच जानने के लिए शाहनवाज कमेटी ही बनाई 1955 में बनी शाहनवाज कमेटी ने अपनी जाच के बाद एक विमान दुर्खटना में हुई नेता जी ती मौत को सही धहराया लेकिन इस कमेटी के ही दूसरे सदस्य और नेता जी के छोटे भाई सुरेश चंद्रबोस इसे मानने से इंकार करते रहे रिपोर्ट के मुताबिक नेता जी 16 अगस्त 1945 को अपने कुछ साथियों के साथ जापान के एक वम वर्षक विमान में बैटकर सिंगापुर से बैंकॉप पहुँचे बैंकॉप में रात गुजारने के बाद वो 17 अगस्त 1945 को वियत नाम के शहर साइगॉन पहुँचे साइगॉन से आगे जापानी अधिकारियों ने सुरक्षा के लिहाद से नेता जी से अपने सभी सहयोगियों को साथ ना ले जाने के लिए कहा लिहाजा नेता जी अपने सबसे करीबी करनल हभीबुर रह्मान के साथ मंचूरिया की ओर बढ़े रास्ते में उन्हें वियतनाम के शहर तुरेन में रुखना पड़ा तुरेन में रात गुजार कर अगले दिन वो 18 अगस्त 1945 को ताइवान के शहर ताइहोकू पहुँचे शहनवास रिपोर्ट के मुताबिक नेता जी के विमान ने ताइहोकू से मंचूरिया के लिए अपनी उलान भरी लेकिन उलान भाईते ही ये दुरगटना गरस्त हो गया रिपोर्ट के मुताबिक इस दुरगटना में नेता जी बुरी तरह जल गए और पास के मिल्टी अस्पिताल में उनकी मौत हो गई इस रिपोर्ट के मुताबिक नेता जी का मकसद मंचूरिया के रास्ते रूस में दाखिल होकर भारत में अंग्रेजी हकोमत खिलाफ अपनी मुहिम को तेज करना था वक्तों के एक चुट से प्रेक आप देखते रहें आज तक